जम्मू-कश्मीर में 10 साल बाद विधानसभा के चुनाव होंगे। इसके साथ ही 5 साल बाद जम्मू-कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलेगा। जम्मू-कश्मीर की 90 विधानसभा सीटों पर 18 सितंबर, 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। नतीजा 4 अक्टूबर को जारी किए जाएंगे। केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने बताया कि कुल 87.09 लाख मतदाता जम्मू-कश्मीर के भाग्य का फैसला करेंगे। दिलचस्प बात यह भी है कि 3.71 लाख मतदाता पहली बार अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। जम्मू-कश्मीर में इस बार 20 से 25 वर्ष की आयु वर्ग वाले 20.7 लाख युवा वोटर्स हैं। यहाँ महिला मतदाताओं की संख्या 42.62 लाख है। वहीं 44.46 लाख पुरुष वोटर्स हैं। गौरतलब है कि राज्य पुनर्गठन से पहले आखिरी बार 2019 में यहाँ विधानसभा का चुनाव हुआ था। तब विधानसभा की 87 सीटों पर हुए चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने 25 सीटों पर जीत दर्ज की थी और दूसरी बड़ी पार्टी बन गई थी। महबूबा मुफ्ती की पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी पीडीपी 28 सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बनी। फारूक अब्दुल्ला की नेशनल कॉन्फ्रेंस 15, कांग्रेस 12, पीपल्स कॉन्फ्रेंस 20, सीपीआई एम 1 और पीडीएफ 1 सीट जीती, जबकि निर्दलीय 3 सीटों पर उम्मीदवार जीती थी। माने कोई सरकार बनाने की स्थिति में नहीं था। और तब तमाम सियासी जानकारों को हैरान करते हुए बीजेपी ने पीडीपी के साथ मिलकर जम्मू कश्मीर में सरकार बना ली। हालांकि ये सरकार 4 साल ही चली। 2018 में बीजेपी ने सरकार से समर्थन वापस ले लिया, गठबंधन टूट गया और यहाँ राष्ट्रपति शासन लग गया। 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने राज्य पुनर्गठन बिल के जरिए जम्मू कश्मीर को विशेषाधिकार देने वाला धारा 370 हटा दिया। जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। लंबे समय से जम्मू कश्मीर की क्षेत्रीय राजनीतिक दल प्रदेश में चुनाव कराने और इसे पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग कर रहे थे। फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती सारिख नेताएं कई बार केंद्र सरकार के सामने ये मांग उठा चुके थे। इसी बीच राहुल गांधी ने कई बार सार्वजनिक मंच से कहा था कि हमारी केंद्र में सरकार बनी तो जम्मू कश्मीर में चुनाव कराएंगे, पूर्ण राज्य का दर्जा बहाल करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं भी डाली गई थी। इन्हीं याचिकाओं की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया था कि जम्मू कश्मीर में 30 सितंबर तक विधानसभा के चुनाव कराए जाएंगे। हालिया दिनों में आतंकवाद से जूझ रहे इस राज्य में विधानसभा चुनाव की घोषणा बड़ी बात है। गौरतलब है कि पिछले 2 महीने में भारत ने 2 कैप्टन सहित 6 जवान को खोया है। जम्मू कश्मीर में चुनाव के इतिहास की बात करें तो आज़ादी से पहले साल 1934 में महाराजा हरि सिंह ने विधायिका का गठन किया था। 1951 में पहली बार विधायकी के चुनाव हुए, जिसमें शेख अब्दुल्ला की पार्टी ने सभी सीटों पर निर्विरोध जीत हासिल की। उन्नीस सौ बासठ में पहली बार प्रदेश में विधानसभा के चुनाव कराए गए। शेख अब्दुल्ला की पार्टी ने बख्शी गुलाम मोहम्मद की अगुवाई में 17 सीटों पर जीत दर्ज करके स्पष्ट बहुमत हासिल किया। उन्नीस में विधानसभा चुनाव कांग्रेस ने इकसठ सीटों पर जीत दर्ज कर पहली बार सरकार बनाई। उन्नीस सौ बहत्तर के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को अंठावन, भारतीय जनसंघ को तीन और जमात ए इस्लामी को पांच सीटों पर जीत मिली थी। 1977 के विधानसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस को सैंतालीस सीटों पर जीत मिली। उन्नीस सौ तिरासी का चुनाव भी नेशनल कॉन्फ्रेंस जीती। उन्नीस सौ सत्तासी के चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस फिर बड़ी पार्टी के रूप में उभरी। उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस को सत्तावन सीटों पर जीत हासिल हुई। वहीं 2002 के जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस 28 सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी बनी। 2008 में किसी दल को बहुमत नहीं मिला, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 28 सीटों पर जीत दर्ज की। 2014 में पीडीपी और बीजेपी ने मिलकर सरकार बनाई, जो चार साल चली। केंद्रीय निर्वाचन आयोग की वेबसाइट में दी गई आधिकारिक जानकारी के मुताबिक जम्मू कश्मीर में विधानसभा का चुनाव कराने के लिए कुल 11,800 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। इनमें से 2332 पोलिंग बूथ शहरी इलाकों में हैं, जबकि ग्रामीण इलाकों में 9506 पोलिंग बूथ हैं। प्रत्येक पोलिंग बूथ पर औसतन 735 वोटर होंगे। दिव्यांगों के लिए 90 पोलिंग बूथ तो वहीं 90 पोलिंग बूथ महिला केंद्रित होंगे। 360 पोलिंग बूथ मॉडल बूथ घोषित किए गए हैं, जहां विशेष सुविधाएं होंगी। गौरतलब है कि शांति के तमाम दावों के बावजूद जम्मू कश्मीर में तनाव है, घुसपैठ की घटनाएं हो रही है। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग और डोडा में हाल ही में मुठभेड़ की घटना हुई। पिछले दो महीने में दो कैप्टन सहित सेना के छह जवान शहीद हुए, आतंकी भी मारे गए। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में नए डीजीपी नियुक्त किए गए हैं। उन्नीस सौ उन्नीस सौ बानवे बैच के आंध्र प्रदेश कैडर के नलिन प्रभात को जम्मू कश्मीर का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। उनका कार्यकाल 30 सितंबर तक होगा, माने उस समय सीमा तक जिसके भीतर चुनाव संपन्न कराने का निर्देश सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को दिया है। उम्मीद है कि यहां शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न होगा। इस चुनाव में वोटिंग प्रतिशत ये भी साबित करेगा कि जम्मू कश्मीर को लेकर पाकिस्तान की खुशफहमी हवा हवाई है। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। आप देख रहे थे The Fourth Pillar. मेरा नाम है शायरतन। बहुत बहुत शुक्रिया।